और साहिल, आपसे पहला प्रश्न यही कि क्या हम माने कि फिलहाल दो हफ्ते के लिए Uddhav Thackeray को एक और झटका है, स्टे फॉरेन सुप्रीम कोर्ट ने नहीं लगाया है, इससे किस तरह के संकेत मिलते हैं? दूसरी तरफ शिंदे गुट के लिए एक बूस्ट है, लेकिन अभी भी कई ऐसी बारीकियां हैं जो सुप्रीम कोर्ट में सामने आने वाली है।
देखिए अंजना, पहले सुप्रीम कोर्ट ने आज जो हुआ है उसके बारे में बताता हूं। पहले सबसे पहले तो शिंदे गुट का यह कहना था कि जो स्पेशल लीव पिटीशन फाइल किया गया Uddhav Thackeray गुट की तरफ से, उसको सुप्रीम कोर्ट को सुनना ही नहीं चाहिए, उन्हें हाई कोर्ट जाना चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया कि हम उनकी याचिका सुनेंगे। दूसरी तरफ आ, सबसे बड़ा डर Uddhav Thackeray गुट को आज की तारीख में यह सता रहा था, क्योंकि अभी एक हफ्ते में महाराष्ट्र का बजट सत्र शुरू होने वाला है। उस सत्र में चूंकि शिवसेना का नाम और सिंबल ये दोनों Eknath Shinde के पास है, तो उनके तरफ से जो भी व्हिप जारी किया जाएगा वो aaditya thackeray से लेकर Uddhav Thackeray गुट के सारे पंद्रह विधायकों को जारी होता। ऐसे में अगर वो व्हिप का पालन नहीं करते तो उनके खिलाफ डिस्क्वालिफिकेशन की कार्रवाई हो सकती थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के सामने जब कपिल सिब्बल ने यह मुद्दा उठाया, तब सुप्रीम कोर्ट ने सीधे शिंदे गुट के विधायकों को पूछ, आ, के वकीलों को पूछा कि क्या आप कोई व्हिप जारी करेंगे, तो उन्होंने फिलहाल सुप्रीम कोर्ट को साफ कह दिया कि हम कोई भी व्हिप उनको जारी नहीं करेंगे। लेकिन मेरी जो बात हुई है महाराष्ट्र विधानसभा के अध्यक्ष से, उनका यह कहना है कि सदन के भीतर क्या होगा यह फैसला करने का अधिकार मेरा है, उसमें कोई भी कोर्ट दखलंदाजी नहीं कर सकता। हालांकि अगर उनको कोई व्हिप ही नहीं जारी किया जाएगा तो शायद ये कार्रवाई नहीं हो पाएगी। तो ये सबसे बड़ी एक कह सकते हैं कि दिलासा उनको मिल चुका है कि व्हिप उनके खिलाफ जारी नहीं होगा। लेकिन जो उनकी सबसे पहली मांग थी, क्योंकि आज की तारीख में जैसे ही उनको नाम और सिंबल मिल चुका है, शिंदे गुट ने पार्लियामेंट्री पार्टी का ऑफिस हो, विधानमंडल का ऑफिस हो, ये दोनों अपने कब्जे में ले लिए हैं। आ, आ, क्योंकि वो शिवसेना पार्टी का ऑफिस था, शिवसेना पार्टी का दफ्तर था। ऐसे में वो वो ना कर पाए, उसके लिए जो स्टे की मांग कर रहे थे वो देने से फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया है। तो ये सबसे बड़ी बात आ, दोनों तरफ से होगी। एक तरफ आ, Uddhav Thackeray को फिलहाल एक रिस्पाइट है कि वो शिवसेना उद्धव balasaheb thackeray ये नाम फिलहाल अपने पास रख पाएंगे और उसके साथ साथ कोई व्हिप जारी नहीं होगा फिलहाल, ये एक उनके लिए रिस्पाइट की बात रहेगी। लेकिन असली लड़ाई दो हफ्ते के बाद इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के सामने होगी, क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा Uddhav Thackeray की तरफ से उठाया जा रहा है कि कोई भी पार्टी किसके हाथ में है इसका फैसला केवल विधायकों और सांसदों की संख्या के आधार पर नहीं लिया जाना चाहिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
दूसरी तरफ शिंदे गुट की तरफ से किया जा रहा है कि अगर पार्टी को जो नाम दिया जाता है या पार्टी को मान्यता दी जाती है, वो अगर पार्टी को पड़े हुए वोट के आधार पर की जाता है, किया जाता है, तो इलेक्शन कमीशन इस मामले में किसके पास कितने विधायक उसके आधार पर यह फैसला क्यों न ले। ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट जो है वो दो हफ्ते के बाद हमको सुनने मिले।
ठीक है, और बिल्कुल साहिल, और देखिए यही बात चुनाव आयोग ने भी कही है कि आंतरिक लोकतंत्र जो पार्टी के अंदर है उसको अपहोल्ड कर रहे हैं। संजय, तीन प्रश्न मेरे थे आपसे।
आप तक आवाज ही नहीं पहुंची। लेकिन तीन प्रश्न ये हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगाने से इनकार करते हुए चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर मुहर लगाया है, या फिर हम ये माने कि तलवार अभी लटकी हुई है, दो हफ्ते के लिए जरूर ये बूस्ट है अभी एकनाथ शिंदे गुट के लिए, और कौन कौन से मामले इसमें क्या जो प्रॉपर्टी की बारीकियां हैं वो सब भी इस मामले में सुनी जाएंगी।
इसमें पहले सवाल का जवाब तो यह है कि निर्वाचन आयोग के फैसले को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया है कि उसमें तीनों पक्षकार, यानी दोनों पक्षकार शिवसेना के और निर्वाचन आयोग, तीनों को ऐसा लग रहा है कि तीनों विन विन सिचुएशन में है। निर्वाचन आयोग इसलिए खुश है कि हमारे आदेश पर रोक नहीं लगाई गई है, स्टे नहीं किया गया। Uddhav Thackeray ग्रुप ये सोच रहा है कि हमें हाईकोर्ट नहीं भेजा गया, यानी हमें यहीं पर सुप्रीम कोर्ट में हम चाहते थे सुनवाई हो गई। शिंदे गुट इसलिए खुश है कि उन्होंने स्टे लगाने से मना कर दिया है और ऐसे में उनके खिलाफ किसी भी तरह का कोई स्टे नहीं है, नोटिस है, नोटिस का जवाब आएगा, रिज्वाइंडर आएगा। दो हफ्ते में नोटिस का जवाब देना है। अगला एक हफ्ता, दो हफ्ते बाद का अगला एक हफ्ता रिज्वाइंडर के लिए इनको दिया गया है याचिकाकर्ताओं को, यानी ये बताएंगे कि जवाब में कहां कहां खामियां हैं, कहां पर इनको आपत्तियां हैं। यानी सबको यह लग रहा है कृष्ण के महारास की तरह, जिसमें हर दो गोपियों के बीच कृष्ण है और वो नाचते, हर गोपी को लगता है कृष्ण उसी के साथ नाच रहे हैं। तो तीनों, अभी तीनों पार्टियों को ये लग रहा है, तीनों पक्षकारों को, कि उन, उन्होंने राहत महसूस कर रहे हैं तीनों। हालांकि तीनों ये मान रहे हैं हमें राहत है और उसे आफत है, लेकिन हर आदमी एक दूसरे को ये मान रहा है कि हम राहत में हैं, उसकी आफत है। दो हफ्ते बाद पता चलेगा कि होता क्या है।
सुप्रीम कोर्ट की तरफ से संजय, संजय सीधे शब्दों में पूछ रही हूं, संकेत क्या है जब स्टे लगाने से इनकार किया?
रही बात पार्टी के, पार्टी के दफ्तरों पर कब्जे की और इस पर तो तीन हफ्ते का समय है, तीन हफ्ते में बहुत कुछ हो सकता है और जमुना में, गंगा में बहुत सारा पानी बह सकता है। लिहाजा ये कोई गारंटी देने को तैयार नहीं है कि जिसकी पार्टी है उसी के पास खाता होना चाहिए, यानी पार्टी किसी के पास, खाता किसी के पास कैसे हो। और हम तो इसमें और आगे की भी कार्रवाई ऐसा देख रहे हैं कि हो सकता है कि आगे कहीं ईडी का भी इन्वॉल्वमेंट हो और ये पता लगाया जाए कि इस दौरान किसने कितने पैसे निकाले, पार्टी फंड में से क्यों निकाले, क्या निकाले, उसका हिसाब किताब आए। तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो आगे बढ़ेंगी और तीन हफ्ते बाद यानी होली के बाद जब इस मामले में अगली सुनवाई होगी तो उसे लेकर बहुत सारी उत्सुकता हमारे मन में भी है कि आखिर पार्टियां क्या जवाब देंगी, क्या दलीलें देंगी, क्या सबूत पेश करेंगी और उस पर अगला पक्ष रिज्वाइंडर में क्या कहने वाला है और कोर्ट किन की दलीलों से, किन के दस्तावेजों से, किन के तर्कों से संतुष्ट होता है।
संजय, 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 पांच बड़ी बड़ी बातें जो कोर्ट ने आज कही है, दोनों पक्ष की तरफ से कही गई है, वो हमें बताइए, और क्या संकेत सुप्रीम कोर्ट के मिलते हैं। एक मिला है आज के इस सुनवाई से, वो एक लाइन में समझाइए।
एक लाइन में यह है कि अब तीनों पक्षकार ये मान रहे हैं कि उनको राहत मिली है। हमने अनिल देसाई से अभी पूछा, उन्होंने भी ये कहा कि ये मुश्किल कैसे है, ये तो हमारे लिए बड़ी राहत की बात है। लेकिन सिर्फ ये कि निर्वाचन आयोग ये कह रहा है कि उनके आदेश को सुप्रीम कोर्ट ने बिना किसी कटिंग के, बिना किसी लाग डांट के उन्होंने स्वीकार किया है, यानी हमारे आदेश में फिलहाल अभी तक कोई खामी नहीं है।